Hello everyone, welcome back to our YouTube channel MLuckypandey. जैसे कि बहुत सारे बच्चों के डाउट्स आ रहे थे कि जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं उसका एलोकेशन प्रोसीजर कब शुरू होगा, Aiims NORCET से पहले होने वाला है या फिर बाद में होने वाला है, जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं उसके अंदर एटी ट्वेंटी रेशियो फॉलो किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो आपको इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो बने रहिए एंड तक हमारी इस वीडियो के साथ। जो कि अगर आपको Aiims NORCET से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो हमने सारे प्रोसीजर्स, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात हो गई या फिर एलोकेशन प्रोसीजर हो गया, स्टेप वाइज हमने अपने चैनल पे वीडियो डाल रखी है, तो आपके डिस्क्रिप्शन में हम उसका वीडियो का लिंक डाल दिया है, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो की कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुँच सके जल्द से जल्द। तो चलिए, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे जो कि पे लेवल है जो नर्सिंग ऑफिसर का वो फोर्टी फोर थाउजेंड से लेकर one lakh forty two thousand four hundred तक है। जो क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, वो बीएससी नर्सिंग होना चाहिए और क्या बोलते हैं पोस्ट पोस्ट बेसिक या फिर जीएनएम होना चाहिए, रजिस्टर्ड नर्स होना चाहिए, डिप्लोमा कर रखा हो या फिर मिडवाइफ में या फिर रजिस्टर्ड नर्स होने चाहिए, वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए विद फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल्स के लिए। और जो एज लिमिट होती है वो एटीन से लेकर थर्टी फाइव ईयर्स तक हो सकती है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं उनकी वैकेंसीज़ के बारे में बता रखा है। अगर हम बात करते हैं सबसे पहला हॉस्पिटल की, डॉक्टर आरएमएल हॉस्पिटल्स की, तो उसमें आप जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करें तो उसमें कितनी वैकेंसीज निकलती है, फोर्टीन वैकेंसीज। अगर हम ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो एट वैकेंसीज निकलती है। एससी की बात करें तो फोर फोर वैकेंसीज निकलती है। एसटी की बात करें तो दो निकलती हैं और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो हम तीन वैकेंसीज निकलती हैं। अगर हम पीडब्ल्यूबीडी की बात करें तो उसमें कोई भी वैकेंसीज निकलती और अगर हम टोटल पोस्ट की बात करें तो थर्टी वन पोस्ट निकलती है। चलिए आगे देखते हैं हम सबजन हॉस्पिटल्स में कितनी वैकेंसीज होती है। अगर जनरल कैटेगरी की बात करें हम, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसीज निकलती हैं। जनरल में टू फोर्टी टू वैकेंसीज निकलती हैं, ओबीसी में वन हंड्रेड एटीन वैकेंसीज निकलती हैं, एससी में सेवेंटी थ्री वैकेंसीज निकलती हैं, एसटी के अंदर फोर्टी एट वैकेंसीज निकलती हैं, ईडब्ल्यूएस के अंदर फोर्टी एट वैकेंसीज निकलती हैं और जो पीडब्ल्यूडी के अंदर सिक्सटी फोर वैकेंसीज निकलती हैं, जिसमें फोर्टी एट जो होती है वो बैकलॉग वैकेंसीज होती हैं। चलिए मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगी कि बैकलॉग वैकेंसीज बेसिकली होता क्या है। तो फोर्टी एट वैकेंसीज को मिलाकर और जो नई वैकेंसीज को मिलाकर यहाँ पे पीडब्ल्यूबीडी की सिक्सटी फोर वैकेंसीज निकाल रखी है। तो टोटल वैकेंसीज की अगर हम बात करते हैं तो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन वैकेंसीज हो जाती हैं, ठीक है, सबजन हॉस्पिटल की। अगर हम कल्यावती सरन चिल्ड्रन हॉस्पिटल की बात करें तो उसमें जनरल कैटेगरी की वैकेंसीज सेवनटीन निकलती हैं, ओबीसी और एससी की कोई भी वैकेंसीज नहीं निकलती, एससी की निकलती हैं वो वन निकलती है। और जो ईडब्ल्यूएस के अंदर वैकेंसीज़ हैं वो इलेवन वैकेंसीज़ हैं, पीडब्ल्यूडी के अंदर कोई भी नहीं है। अगर टोटल वैकेंसीज़ की अगर हम बात करें कल्यावती सरन चिल्ड्रन हॉस्पिटल की तो ट्वेंटी नाइन वैकेंसीज़ होती है।
लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के अंदर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी में उसकी ट्वेंटी एट वैकेंसीज़ हैं, ओबीसी के अंदर ट्वेंटी वन वैकेंसीज़ हैं और एससी की अंदर एट वैकेंसीज़ हैं, एसटी के अंदर फोर वैकेंसीज़ हैं, ईडब्ल्यूएस के अंदर ट्वेंटी एट वैकेंसीज़ हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। पीडब्ल्यूबीडी के अंदर सिक्स वैकेंसीज़ हैं, जिसके अंदर फोर हैं जो बैकलॉग वैकेंसीज़ हैं। अगर हम टोटल वैकेंसीज़ की बात करें लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के अंदर तो वो 89 वैकेंसीज़ हैं। जबकि आरएमएल हॉस्पिटल के अंदर टोटल वैकेंसीज़ कितनी है, 31 वैकेंसीज। सफदरजंग हॉस्पिटल के अंदर 529 वैकेंसीज, सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हमारी सफदरजंग हॉस्पिटल के अंदर है। कलावती सरन चिल्ड्रन हॉस्पिटल के अंदर 29 वैकेंसीज है, लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के अंदर 89 वैकेंसीज है। यहाँ पे नोट दे रखा है, थोड़ा हम इसको आ, देखते हैं क्योंकि इसमें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी जाई होती है। द नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं जो ऊपर मेंशन की गई है वो टेंटेटिव है, वो चेंज भी हो सकती है। जो पी डब्ल्यू बी डी क्या बोलते हैं कैंडिडेट्स हैं, उनकी टोटल जो वैकेंसीज़ हैं वो चेंज अप्लाइड कर रखी है जो डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर वो चेंज हो सकती है, बट फोर परसेंट जो टोटल सीट्स है वो रिजर्व्ड होती है पी डब्ल्यू बी डी के लिए अंदर, ठीक है। और अगर हमने यहाँ पे एक बार देखा था सफदरजंग हॉस्पिटल के अंदर पी डब्ल्यू बी डी के अंदर जो 64 है जिसमें स्टार लगा हुआ है, उसके बेसिकली क्या है 48 बैकलॉग वैकेंसीज है। बैकलॉग वैकेंसीज क्या होता है बेसिकली, जो आपकी पिछली जो सीट्स थी रिजर्व की थी उसमें पूरी सीट्स फिल नहीं हुई थी, तो जो बची हुई सीट्स थी जैसे कि टेन सीट्स थी तो उसमें फाइव सीट्स फिल हो गई थी जो उस कैटेगरी की फाइव सीट्स रह गई थी, तो वो सीट्स को आगे दिया जाता है ताकि वो उसी कैटेगरी वाले बच्चे को दी जाए, तो वो सीट्स को आगे ऐड कर दिया जाता है, तो उसे कहते हैं बैकलॉग वैकेंसीज। तो 48 बैकलॉग वैकेंसीज पिछले साल की थी, तो नए साल के मिला के टोटल वैकेंसीज जो निकलती है पीडब्ल्यूबीडी की वो 64 हो जाती है, ठीक है, सफदरजंग के अंदर, जो कि टोटल वैकेंसीज बढ़ के 529 वैकेंसीज हो जाती है सफदरजंग हॉस्पिटल के अंदर। आगे हम सेम सेम है लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के अंदर, जिसके अंदर जो पिछले साल की फोर बैकलॉग वैकेंसीज थी तो नई मिला के सिक्स बना दी है, तो टोटल वैकेंसीज कितनी हो जाती है एटी नाइन वैकेंसीज। जैसे कि आप पीडीएफ में देख सकते हैं जो जनरल क्या बोलते हैं कंडीशंस भी दे रखी है, जो ऑनलाइन फॉर्म होगा और क्या बोलते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन जो सिक्सटीन से लेकर थर्टी टेन तक था, ये सब आपको पता ही था। एप्लीकेशन फ़ीस थी जो जनरल के लिए तीन हज़ार थी, एस सी एस टी के लिए ट्वेंटी फाइव हंड्रेड थी। क्या बोलते हैं रजिस्ट्रेशन थर्टी वन से लेकर वन तक था और जो ऑनलाइन फाइव से लेकर पाँच से लेकर तीस तीस तक था। यहाँ पे जो अपलोड इमेज वगैरह करना था, ये जो प्रोसीजर था, ये तो सब आप जानते ही हैं। यहाँ पे चलिए एक नई इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में जिसके आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, एज रिलैक्सेशन के बारे में। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्टर था इसके बारे में जो हमको बताना चाहती हूँ क्या बोलते हैं, जिसकी एससी और एससी कैटेगरी का बच्चा है तो उसे एज रिलैक्सेशन फाइव इयर्स का मिल जाता है। बेसिकली अगर हम AiimsNorcet की बात करते हैं तो उसमें जो एज लिमिट होती है वो एटीन ईयर्स से लेकर थर्टी ईयर्स तक होती है। अगर हम इन फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की बात करते हैं तो इसमें ज़्यादा एज रिलैक्सेशन मिल जाता है। अगर वो बच्चा एससी या एसटी कैटेगरी का है तो उसे फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है ये कैंडिडेट्स के लिए क्वालिफाई करने के लिए, रिक्रूटमेंट के लिए। अगर वो कैंडिडेट ओबीसी का है तो उसे थ्री इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर पीडब्ल्यूबीडी का है तो वो टेन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर वो कैंडिडेट्स पीडब्ल्यूबीडी का है प्लस ओबीसी का है तो उसे थर्टीन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर वो कैंडिडेट्स पीडब्ल्यूबीडी या फिर प्लस एसटी या एसटी का है तो उसे फिफ्टीन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर वो एक्स सर्विसमैन या फिर कमीशन ऑफिसर है इंक्लूडिंग ई सी ओ और एस एस सी ओ का, तो उसे फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिल, मिलेगा। जिसके आप स्क्रीन पे देख सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट्स के लिए एक अलग ही एज रिलैक्सेशन कैटेगरी बनाई गई है। अगर वो candidate central government civilian hospital का है जो थ्री इयर्स से ज़्यादा काम करता है और जनरल कैटेगरी अनरिजर्व कैटेगरी का है तो उसे फाइव ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन हॉस्पिटल क्या बोलते हैं एम्प्लॉय है प्लस वो ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करता है तो उसे एट इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉय है plus S T S T category से बिलोंग करता है तो उसे टेन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। यहाँ पे एक नोट दिया है, age relaxation is applicable only for the central government employees, not to the personal working in the autonomous or standing body public sector undertaking. AIIMS employees will not be considered as a central government employees for the purpose of the age relaxation. जैसे कि यहाँ पे दिया गया है जो एम्स के अंदर जो भी एम्प्लॉयज़ काम करते हैं उनको सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के अंदर नहीं माना जाएगा, उनको कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं दिया। तो मैं रिपीट भी करना चाहूँगी, जैसे कि जो एम्स नॉर्थ एम्स के अंदर है जो एज अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय काम करते हैं या फिर कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में है, उनके लिए एज रिलैक्सेशन क्राइटेरिया नहीं फॉलो होता है, उनको कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा। यहाँ पे कास्ट और कैटेगरी है, जैसे कि आप ओबीसी या एससी से बिलोंग करते हैं, आ, क्या बोलते हैं पीडब्ल्यूडी से मिलते हैं, तो उसके सर्टिफिकेट्स आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फॉलो करने पड़ते हैं। आपको कोई भी डाउट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर फिर आईएनसी सर्टिफिकेट्स को लेकर क्या है, तो हमने अपने चैनल पे वीडियो डाल रखी है, आप वहाँ पे जाकर वो सारे प्रोसेस और प्रोसीजर देख सकते हैं और कैसे बनवाएं, क्या क्या करना होता है, सारे प्रोसीजर एलोकेशन प्रोसीजर जो AiimsNorcet से रिलेटेड है हमारे चैनल पे हमने सारी वीडियो सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रखी है, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्या बोलते हैं, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम कोई भी नई अपडेट लेकर आते हैं तो आपको जल्द से जल्द उसके बारे में पता चल सके। ठीक है, चलिए यहाँ पे हम थोड़ी सी बेसिस की स्कीम ऑफ एजुकेशन तो सबको ही पता है, 200 क्वेश्चंस होते हैं, आ, क्या बोलते हैं, थ्री आवर्स का होता है। बेसिकली क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं जो जनरल कैटेगरी के लिए फिफ्टी परसेंट होते हैं, फोर्टी फाइव ओ बी सी के लिए होते हैं, फोर्टी एस सी और एस टी के लिए हो जाते हैं बेसिकली। और सिलेबस यहाँ पे था। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, जैसे कि बहुत सारे बच्चों का डाउट था क्या जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं उसके अंदर जो एलोकेशन प्रोसीजर है वो कब होगा। ठीक है, तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे रखी है, detail of the final seat allocation process होगा will be inform in due to the course of the time before the allocation of the seat on the basis of the NORCET rank of NORCET 2021। यहाँ पे मैं बहुत सारे बच्चों का डाउट क्लियर करना चाहूँगी। जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसका जो एलोकेशन प्रोसेस होगा वो नॉर्सेट से पहले होगा, उसी एलोकेशन प्रोसीजर नॉर्सेट से पहले किया जाएगा। सो, यहाँ पे अगर उससे रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है, जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसकी एलोकेशन को लेकर कोई भी नया अपडेट आता है तो हम आपको जल्द से जल्द बताने की कोशिश करेंगे। उसके लिए आपको बस हमारे चैनल को Subscribe करना पड़ेगा और कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको जितना हो सके जल्द से जल्द अपने चैनल पे नई अपडेट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, चलिए उसके लिए सबसे पहले हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। यहाँ पे दे रखा है all the candidates who wish to apply for the requirement on the post of the nursing officer as above the details are required to apply online. यहाँ पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन दे रखा है conducted by the AIIMS Delhi on the website this. जिसकी एक एक और डाउट था बच्चों का, आ, क्या बोलते हैं, जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसके अंदर एटी ट्वेंटी रेशियो फॉलो किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। जो Aiims NORCET है इस साल उसके अंदर एटी ट्वेंटी रेशियो फॉलो किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो मैं उन सारे बच्चों का डाउट यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगी। जो Aiims NORCET है उसके अंदर तो ये कंफर्म हो चुका है कि एटी ट्वेंटी रेशियो फॉलो किया जा रहा है, बट ये जो फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं इसके अंदर एटी ट्वेंटी रेशियो का आ, कोई भी फॉलो नहीं किया जा रहा है प्रोसेस। सो यहाँ पे हर बच्चे को एक इक्वल चांस मिलता है कि उसकी रिक्वायरमेंट जितनी क्या बोलते हैं बहुत आसानी से हो सकती है, जितनी जल्द हो सकती है। तो ये जो डाउट था ये यहाँ पर आपका मेरे को लगता है आपका क्लियर हो गया होगा। जो सीट एलोकेशन का प्रोसेस है वो नॉर्सेट से पहले होगा इन फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर और एटी ट्वेंटी रेशियो इसके अंदर फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो ये था आ, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि बहुत सारे बच्चों का डाउट आ रहा था, तो मैं क्लियर भी करना चाह रही थी बहुत टाइम से। आ, अगर आपको आ, ये वीडियो अच्छी लगी हो सो प्लीज़ हमें ज़रूर क्या बोलते हैं कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर कोई भी डाउट हो किसी भी प्रोसीजर को लेकर, एलोकेशन के प्रोसीजर को लेकर, क्या बोलते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर, आईएनसी सर्टिफिकेट को लेकर, और क्या बोलते हैं पूरा क्या बोलते हैं फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को लेकर, उनकी वैकेंसीज को लेकर, तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। हम आपका डाउट कमेंट सेक्शन में क्लियर करेंगे। या तो फिर आप हमें पर्सनली कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दीजिए। मैं डिस्क्रिप्शन में अब इंस्टाग्राम का लिंक डाल दूँगी, आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो please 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 comment section में हमें ज़रूर बताएं, हम उस पर वीडियो भी बनाएंगे। हम उस आपका डाउट जितना जल्द हो सके हम आपको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए ताकि उनको भी पता चल सके ये न्यू अपडेट के बारे में। तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम कोई भी आगे अपडेट आती है ये फोर सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल को लेकर, AiimsNorcet को लेकर, तो हम आपको जल्द से जल्द इन्फॉर्मेशन दे सकें। ठीक, thank you.